उद्धव ठाकरे जी जो मुख्यमंत्री बने, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़े और जा कर के जिसके खिलाफ चुनाव लड़े उसके साथ मिल करके और भारतीय जनता पार्टी के सीना में खंजर मार करके और ये जो है मुख्यमंत्री बनने का काम किया। जो व्यक्ति अपने पिता के पद चिन्हों पर नहीं चल के अपने पिता के पद चिन्हों को मिटाने का काम करता है। श्री tejashwi yadav जी को बिहार के जनता ने उप मुख्यमंत्री नहीं बनाए हैं, ये तकनीकी चालाकियों से बने हैं। हम लोग जो है जिसको मुख्यमंत्री कैंडिडेट बना करके चुनाव लड़े, वो व्यक्ति हम लोग को धोखा दे करके उनको उप मुख्यमंत्री बनाए। ये सारे नेता नहीं कलाकार हैं, तो ये सारे कलाकार एक जगह जुटते हैं और सिनेमा बनाने लगते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं आपके साथ रूपम। आज आदित्य ठाकरे बिहार आए और बिहार पहुंचने के बाद वो सबसे पहले tejashwi yadav से मिले और उसके बाद tejashwi yadav के साथ मुख्यमंत्री के पास पहुंचे। ये एक बड़ी खबर है। आज हमारे साथ अरविंद जी जुड़े हुए हैं जो कि bjp के प्रवक्ता हैं। अरविंद जी, आदित्य ठाकरे यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। जब दोनों के पिता में संबंध अच्छे नहीं थे, लालू यादव और उनके आदित्य ठाकरे के पिता में, और अब दोनों पुत्र में संबंध, ये दोस्ती का संबंध बन रहा है, क्या कहेंगे इस पर?
देखिए, पूत कपूत तो का धन संचय, पूत सपूत तो का धन संचय। जो व्यक्ति अपने पिता के पद चिन्हों पर नहीं चल के अपने पिता के पद चिन्हों को मिटाने का काम करता है, उसके बारे में आप खुद सोच लीजिए। पिता ने जो इतिहास रचा, उस इतिहास को कभी पोस्टर पर पिता का फोटो लगाना, कभी पोस्टर से हटा देना, इससे बड़ा दुर्भाग्य कुछ नहीं हो सकता है। और जहाँ तक बात है श्री tejashwi yadav जी को बिहार के जनता ने उप मुख्यमंत्री नहीं बनाए हैं, ये तकनीकी चालाकियों से बने हैं। चूँकि जिसके खिलाफ ये चुनाव लड़े उस व्यक्ति को मुख्यमंत्री बना करके और अपने उप मुख्यमंत्री बने हुए हैं। और हम लोग जो है जिसको मुख्यमंत्री कैंडिडेट बना करके चुनाव लड़े, वो व्यक्ति हम लोग को धोखा दे करके उनको उप मुख्यमंत्री बनाए हैं। उसी तरह से महाराष्ट्र में भी जो ये इनके पिता आदित्य ठाकरे के उद्धव ठाकरे जी जो मुख्यमंत्री बने, वो भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़े और जा कर के जिसके खिलाफ चुनाव लड़े उसके साथ मिल करके और भारतीय जनता पार्टी के सीना में खंजर मार करके और ये जो है मुख्यमंत्री बनने का काम किया।
अब दोनों मिल करके फिर यहाँ पे बिहार में खेला होगा।
तो मैं, मैं वही बात बता रहा हूँ कि ये दोनों जो है सुपर फ्रॉड, वहाँ से जो है आकर के यहाँ उसी ख्वाबी पुलाव में आए हैं। ये दोनों लोग चुनाव के स्वाभाविक नेता नहीं हैं, ये राजनीति विरासत के रूप में दोनों लोगों को मिला हुआ है, जिनको जनता से कोई लेना देना नहीं है। ये कलाकार हैं लोग, ये सियासी कलाकार हैं लोग। उसी कलाकारी में ये लोग जो है आपस में मिल रहे हैं। ये इनको कुछ दिन पहले ये लोग और लोगों को भी बिहार में बुलाए थे, जिनके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस में उठक बैठक कर रहे थे केसीआर के सामने, तो वो अलग पार्टी बना लिए।
हम्म। अच्छा। हम्म।
ये उत्तर प्रदेश में भी गए थे और जगहों पर घूमे थे।
हम्म।
तो देखिए, राजनीति विकास से होता है, विश्वास से होता है, और ये सारे नेता नहीं कलाकार हैं। तो ये सारे कलाकार एक जगह जुटते हैं और सिनेमा बनाने लगते हैं।
अच्छा।
राजनीति में कोई विकास नहीं कर पाते हैं, जनता का विश्वास नहीं जीत पाते हैं, ये कलाकारी करते हैं। एक दूसरे किसको कौन ठग करके और कितना बड़ा पद ले ले, उसी की राजनीति करते हैं। तो ये सारे कलाकार हैं और ये कलाकारी करते रहेंगे, ये सब चलते रहेगा, चुनाव आते रहेगा। इस देश के जनता ने
अच्छा
विकास पुरुष श्री नरेंद्र मोदी जी को भारत के प्रधान सेवक बना चुका है।
अच्छा अरविंद जी, देखा जा रहा है कि वो tejashwi yadav से मिलते हैं पहले, उसके बाद फिर दोनों मिलकर आ, मतलब मुख्यमंत्री के पास, पहले उप मुख्यमंत्री के पास आते हैं मिलने, उसके बाद मुख्यमंत्री के पास जाया जा रहा है, दोनों फिर गए। लग रहा है कि tejashwi yadav ले जा रहे हैं कि चलिए मिल ले लीजिए आके।
अली बाबा चालीस चोर का कहानी पढ़े हैं ना, तो क्या है कि छोटे छोटे कलाकार बड़े कलाकार के शरण में जाते हैं, तो ये बड़े कलाकार से मिलने गए हैं, ये स्वाभाविक बात है।
अच्छा।
सियासी कलाकारों के राजनीतिक गुरु तो रंग बदलुए साहब न है, तो वहाँ तो पहुँचना ही था।
चलिए, आप लोग को थोड़ा सा डर तो गए ही होंगे, क्योंकि सभी लोग जिस तरह से कहा जा रहा था, नीतीश कुमार कह रहे थे कि सभी लोग एकजुट होइएगा तभी bjp को इस देश से निकाल पाइएगा, तो अब धीरे धीरे लग रहा है सब लोग एकजुट हो रहे हैं।
अकेले राम अयोध्या से लंका जा करके बिना सेना का,
हम्म, हम्म।
जो नर नहीं थे, जिनको बानर कहते थे, उनको उनको ले जा करके और अधर्मी रावण का वध किए।
राम कौन?
राम, भगवान राम।
मोदी जी, वो समझ रहे हैं, लेकिन आप एग्जाम्पल दे रहे हैं।
सुन लीजिए, मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ।
हम्म,
उसी तरह से भारतीय जनता पार्टी अकेला पार्टी विकास के नाम पे विकास करके इस देश में विश्वास बनाया है।
हम्म,
तो विश्वास और विकास के नारा के साथ इस देश में इस तरह के सारे अधर्मी, सारे परिवारवादी, सारे सियासी कलाकार, सारे मिस्ट्री बॉल, सारे घोटालेबाज, सारे अपराधी तत्वों के जनक, ये सारे लोगों को परास्त करने के लिए इस देश का जनता भारतीय जनता पार्टी को वोट दे करके प्रचंड बहुमत से विजयी बनाई हुई है और आगे बनाते रहेगी।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अरविंद जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आदित्य ठाकरे आज बिहार पहुंचे हैं और tejashwi yadav से वो सबसे, सबसे पहले वो मुलाकात किए हैं और उसके बाद वो दोनों फिर, अ, मुख्यमंत्री के आवास पहुंचे नीतीश कुमार से मिलने। पहले ही मुख्यमंत्री ने कहा था कि जितने भी लोग हैं जब तक एक साथ नहीं होइएगा तब तक हम लोग bjp को नहीं हटा सकते हैं, bjp को नहीं हरा सकते हैं। और शायद यह 2024 का चुनाव है उसके पहले का, अ, ये जो पूरा गोलबंद किया जा रहा है, सभी लोग एक साथ आ रहे हैं और जनता को भी यह दिखाना चाह रहे हैं। चलिए, अब आदित्य ठाकरे यहाँ आए हुए हैं और क्या कुछ बातें होती हैं मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के बीच उनकी, वो फिर हम आपको अपडेट करेंगे। फिलहाल के लिए बने रहें Live Bihar के साथ। धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।